नमस्कार, Kalpana Chaubey recipes में आपका स्वागत है। आज मैं bafle बना रही हूँ। ये bafle तड़के वाली दाल, आलू बैंगन टमाटर का Bharta और साथ में कुछ मीठे के साथ खाया जाता है। इसे बनाने के लिए गेहूं का थोड़ा मोटा आटा ले लेंगे। वज़न में ये 400 ग्राम आटा है। ये गेहूं का मोटा आटा आटा चक्की पे मिल जाता है। और ये मक्के का आटा है, वज़न में ये भी 400 ग्राम है। छान लेंगे इसे भी। इसमें डालने के लिए सौंफ, अजवाइन, जीरा को थोड़ा सूखा ही भून लेंगे। ये एक टेबल स्पून सौंफ है, एक टीस्पून अजवाइन, एक टीस्पून जीरा। इन तीनों को बस थोड़ा सा ही भूनेंगे। गेहूं के मोटे आटे के जगह पे 300 ग्राम गेहूं का नॉर्मल आटा और 100 ग्राम बारीक सूजी ले सकते हैं। भून गया है, इसे ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। थोड़ा दरदरा कूट लेंगे इसे। अब आटे में डाल दे रही हूँ स्वाद के हिसाब से नमक, हल्दी पाउडर, कूटा हुआ मसाला डाल देंगे इसमें। ये दही है, वज़न में 300 ग्राम है, ये भी डाल देंगे इसमें। और 125 एम एल देसी घी, ये भी इसमें डाल देती हूँ। अब पहले इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। bafle का डो थोड़ा टाइट ही रहता है। अब एक बड़े बॉल के बराबर निकाल लेंगे। और इस तरीके से दोनों हाथ से दबाते हुए गोल गोल शेप में बना लेंगे। इस तरह से बना लेंगे। इसे एक प्लेट में रख देती हूँ। इसी तरह से सभी आटे का बॉल बना लेंगे। बॉल में थोड़ा सा डिजाइन भी डाल दे रही हूँ। अब इसे पानी में बॉयल करेंगे। इसे उबालने के लिए एक चौड़ा और गहरा बर्तन ले लेंगे। इसमें चारों तरफ थोड़ा-थोड़ा घी लगा दे रही हूँ ताकि bafle बर्तन में चिपके नहीं। अब इसमें आधा से ऊपर तक पानी डाल देंगे। पानी को जल्दी से बॉयल करने के लिए ढक सकते हैं। पानी बॉयल हो रहा है, एक स्पैचुला इसमें डाल दे रही हूँ। अब इसी के ऊपर एक एक करके डालते जाएंगे। स्पैचुला को पानी में इसलिए डाली हूँ ताकि हाथ नहीं जले और bafle को डालने के बाद थोड़ा इसे हिला सकें।
सभी bafle को डाल दी हूँ। अब इस स्पेचुला को थोड़ा सा हिला दे रही हूँ ताकि bafle अपनी जगह से थोड़ा सा हिल जाए। उबलते हुए 10 मिनट हो गए। अब इसे बाहर निकाल लेती हूँ। अब एक छोटे स्पेचुला से थोड़ा सा चला देंगे। अब bafle तैयार होने वाला है। साइज में ये बड़ा बड़ा हो गया है और पानी के ऊपर आ गया है, मतलब पानी के ऊपर तैर रहा है। इसके ऊपर छोटी छोटी बिंदी भी दिखाई दे रही है, मतलब ये पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब इसे एक एक करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसे बॉयल होने में 25 मिनट लग गए। bafle अभी गीला है, इसका पानी थोड़ा सुखा लेंगे। इसका पानी सुखाने के लिए 5 मिनट पंखे के नीचे रख देती हूँ और ओवन को गैस पे रख देंगे। तब तक ये भी थोड़ा गर्म होता रहेगा। एक साइड से सूख गया है और नीचे के साइड थोड़ा गीला है। इसे पलट कर दूसरे प्लेट में रख देती हूँ। bafle का पानी सूखने में पंखे के नीचे सिर्फ 5 मिनट लगता है। bafle का पानी सूख गया है और ओवन भी गर्म हो गया है। एक एक करके इस पर रख देंगे और ओवन का ढक्कन लगा देंगे। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकना है। 10-10 मिनट पे इसे पलटते रहेंगे। हर 10 मिनट पे ओवन का ढक्कन हटाकर इसे पलट देंगे और फिर ढक्कन लगा देंगे। बहुत अच्छा सेक रहा है, कलर भी बहुत अच्छा दिख रहा है। अब इसमें थोड़े-थोड़े क्रैक भी आने लगे हैं, मतलब अब ये तैयार होने वाला है। अब ये तैयार हो ही गया है। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसे सेकने में पूरे 1 घंटे लग गए। अब bafle को एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। अभी ये बहुत गर्म है, इसलिए एक रुमाल को फोल्ड करके ले ली हूँ और इसके ऊपर रख देंगे। इसे इस तरीके से प्रेस करके तोड़ लेंगे। अब अपने टेस्ट के हिसाब से इस पर खूब सारा देसी घी डाल सकते हैं। bafle को इस तरीके से भी खा सकते हैं। एक पैन में अपने टेस्ट के हिसाब से देसी घी डाल देंगे। घी को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। घी गर्म होने के बाद गैस ऑफ कर देंगे और bafle को तोड़कर इसमें डाल देंगे। ये रेसिपी तड़के वाली चटपटी दाल और आलू बैंगन टमाटर के भरते के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।